नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए देखते हैं आज की खास खबर। वसई में समुद्री तट पर दिखाई दी 30 टन वजनी 40 फीट लंबी मृत व्हेल मछली। मंगलवार दोपहर को वसई के मार्डे समुद्र तट पर 30 टन वजनी एवं 40 फीट लंबी व्हेल का अत्यधिक विघटित शव राख में भरा दिखाई दिया। आपको बता दें, स्थानीय लोगों ने अत्यधिक विक्षत शव देखा और घटनास्थल से आती दुर्गंध के चलते तत्काल क्षेत्रीय पुलिस को जानकारी दी। घटनास्थल पर पहुंचे वन अधिकारी ये अध्ययन करने में जुट गए कि क्या मृत विशालकाय मछली स्तनपायी एक बेलन व्हेल थी, लेकिन चूंकि यह अत्यधिक विघटित हो गई थी इसलिए प्रजाति की पहचान नहीं की जा सकी। अधिकारियों ने आशंका जताते हुए कहा कि व्हेल अगस्त में किसी समय मर गई होगी और उच्च ज्वार के दौरान वसई तट पर बह गई होगी। अधिकारियों ने यह भी कहा कि भारी बारिश और बदबू के कारण स्तनपायी को निकालना और दफनाना एक मुश्किल काम होगा, लेकिन फिर भी शव को दफनाने की कोशिश की जाएगी क्योंकि आवारा कुत्ते उसका मांस खा सकते हैं। पालघर के एक पशु चिकित्सक डॉक्टर राहुल संख्य ने कहा कि अन्य समुद्री जीव की तरह व्हेल भी समुद्र में स्वाभाविक रूप से मर जाती है, जहां उनका शरीर तेजी से सड़ जाता है। तेज धाराएं उन्हें किनारे लाकर पटक देती है। डॉक्टर संख्य ने व्हेल की मौत प्राकृतिक कारणों या निवास स्थान में बदलाव या अन्य कारकों के कारण हो सकने का अनुमान भी जताया है। Bureau report, Saif news live.
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।